Welcome guys, एक बार आपका फिर से हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ Ahuja का L18 sw1300x, जो यहाँ पर 1300 वाट का पावरफुल स्पीकर है। तो आज के इस वीडियो में स्पीकर का रिव्यू करने वाले हैं, इसके फुल स्पेसिफिकेशन की बात करेंगे, इसके लिए बेस्ट सजेस्टिंग एम्पलीफायर कौन सी रहने वाली है वो भी बात करेंगे, और लास्ट में इसके प्राइस डिटेल में भी बात करेंगे। यहाँ पर आप स्पीकर के फ्रंट पैनल से यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर हमें इसके मैग्नेट देखने को मिल जाता है, वाइट टर्मिनल यहाँ पर देख सकते हो आप। ये स्पीकर है वो हमें कितनी प्राइस तक मिल सकता है और इसका वो पावर है कैसा है। तो फ्रेंड्स चलिए हमारा वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें स्पीकर है वो कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाता है, और यहाँ पर आप इसके डायफ्राम भी देख सकते हो, ट्रिपल रोल क्लॉथ का है जो यहाँ पर काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, स्मूथली यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की कि ये हमें कितना पावर दे देता है। तो फ्रेंड्स इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसकी साइज है वो 18 इंच की रहने वाली है और इसका इम्पिडेंस है वो यहाँ पर 4 ओम्स में मिल जाता है। पावर इसका है वो 1300 वाट आरएमएस पावर का है और इसका पीक पावर है वो यहाँ पर 2600 वाट का रहने वाला है। और इसके वॉइस कॉल की बात करें तो यहाँ पर 5 इंच की वॉइस कॉल इसके अंदर यूज की गई है, इन आउट और हाई टेम्परेचर वाली वॉइस कॉल है। और इसका कॉयल मटेरियल की बात करें तो प्योर कॉपर की कॉयल है। और इसकी सेंसिटिविटी की बात करें तो यहाँ पर संतानवे डीबी की है। फ्रिक्वेंसी यानी एफ एस एस का 35 हर्ट्ज का है। और मैग्नेट की बात करें तो यहाँ पर फेराइट का मैग्नेट इसके अंदर यूज किया गया है। मैग्नेट का वेट रहने वाला है वो साढ़े पाँच के जी से काफ़ी ऊपर का वेट इसका मैग्नेट का वेट मिल जाता है। और इसके स्पीकर का टोटल वेट की बात करें तो यहाँ पर अठारह अस्सी से यानी लगभग 19 के जी के आसपास ये हमारा स्पीकर हमको मिल जाता है। तो फ्रेंड्स ये स्पीकर की मेन स्पेसिफिकेशन। अब बात करते हैं इस स्पीकर के लिए बेस्ट एम्पलीफायर कौन सी रहने वाली है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये स्पीकर है वो 1300 वाट आरएमएस पावर वाला है। तो इस स्पीकर को आप मैन है वो 4 ओम्स में अटैचमेंट करें तो काफ़ी अच्छा साउंड मिलेगा आपको, या फिर आप 8 ओम्स के लिए ले सकते हैं। 2 ओम्स के लिए आपको बिल्कुल ही मैं सजेस्टिंग नहीं करूंगा कि आप इस स्पीकर को 2 ओम्स के लिए चलाएं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये हमारा स्पीकर है वो पहले से ही 4 ओम्स का ही है, तो आप इसको 4 ओम्स के लिए अटैचमेंट कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स इसके लिए बेस्ट एम्पलीफायर रहने वाली है वो यहाँ पर आप इसके लिए Ahuja की एल एक्स छिहत्तर सौ ले सकते हैं, जो फोर ओम्स के अंदर छब्बीस सौ वाट का आउटपुट दे देता है। यहाँ पर डायनाटेक की भी सात हज़ार वाट की एम्पलीफायर ले सकते हैं और एम टी बाई जीरो वन यहाँ पर ले सकते हैं। इसके लिए काफ़ी अच्छी एम्पलीफायर है। बीटा थ्री की बात करें तो डी टी चार हज़ार ले सकते हैं या फिर N X audio C A twenty ले सकते हैं। बहुत सारी एम्पलीफायर इसके लिए सजेस्टिंग है। जाइफर की आप लेना चाहे तो जेड सिक्स ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये एम्पलीफायर इस स्पीकर के साथ काफ़ी अच्छा मैचिंग कॉम्बिनेशन बैठेगा। और अब बात करते हैं इस स्पीकर के प्राइस की। तो फ्रेंड्स प्राइस इसकी पड़ने वाली है वो करीबन पंद्रह हज़ार के आसपास इसकी मैक्सिमम प्राइस रहने वाली है और इससे ऊपर नीचे भी हो सकती है, ऑनलाइन प्राइस है। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं हमारे अगले नेक्स्ट वीडियो में।